कॉर्पोरेट रडार में अब बात करते हैं उन्नीस सौ अड़सठ में पार्टनरशिप फर्म के तौर पर शुरू हुई कंपनी KEI इंडस्ट्रीज की। करीब बीस हजार करोड़ रुपए के मार्केट कैप वाली KEI industries housing wire से लेकर एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज केबल्स बनाती है। इसके अलावा पावर ट्रांसमिशन प्रोजेक्ट्स को ईपीसी सर्विस भी देती है। कंपनी पचपन देशों को एक्सपोर्ट करती है और इनके पास पंद्रह हजार से अधिक चैनल पार्टनर्स भी हैं। आज हम कंपनी के टॉप मैनेजमेंट से मौजूदा डिमांड ट्रेंड, एक्सपोर्ट बढ़ाने के रोड मैप और ऑफ कोर्स केपेक्स पर जरूर बात करेंगे। साथ ही नए लॉन्चेस, क्षमता विस्तार के लिए किस प्रकार की प्लानिंग है, ग्रोथ आउटलुक कैसा है, इन सब पर भी विस्तार से चर्चा होगी। चलिए ज्यादा बातचीत के लिए जोड़ते हैं कंपनी के CMD मिस्टर अनिल गुप्ता को। गुप्ता सर, गुड आफ्टरनून, बहुत स्वागत है सर आपका Zee Business पे। सर सबसे पहले तो जो आखिरी तिमाही के नंबर्स आए और अगर पूरे वित्त वर्ष की ही बात करें एफ आई ट्वेंटी थ्री की, अच्छा खासा प्रदर्शन देखने को मिला है, तो क्या कारण रहा सर इतनी तगड़ी ग्रोथ के पीछे और ग्रोथ का आउटलुक नए वित्त वर्ष के लिए आपका क्या होगा?
धन्यवाद मुझे शो में बुलाने के लिए। देखिए, पिछले साल का जो ग्रोथ रहा, एज you know कि जब डिमांड अच्छी होती है तो ग्रोथ आता ही है। बाकी कंपनी के पास अपनी स्ट्रेटजी भी होनी चाहिए, मार्केट्स होनी चाहिए और कैपेसिटी होनी चाहिए। जहाँ तक इस साल का सवाल है, हमें उम्मीद है कि इस बार, इस साल भी हम 15 से 17% का ग्रोथ लाएंगे अपनी वॉल्यूम ग्रोथ, एंड उसके कंसिक्वेंटली जैसा भी रॉ मटेरियल कॉस्ट रहेगा, इनपुट कॉस्ट रहेंगे, उसके हिसाब से टर्नओवर भी रहेगा। डिमांड अच्छी खासी है अभी भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में, इंडस्ट्रीज में, रियल एस्टेट सेक्टर में और एक्सपोर्ट्स में। एक्सपोर्ट का आउटलुक मुझे काफी अच्छा और स्ट्रॉन्ग नजर आ रहा है। सभी देशों में काफी इंडियन, जिन इंडियन कंपनीज ने बाहर की कंपनियों में, बाहर के कंट्रीज में अपने आप के अपने अप्रूवल्स कराए हैं या अपने आप को टेक्निकली क्वालिफाई कराया है, ग्रेजुअली अब उसका बेनिफिट उन सब कंपनियों को मिलेगा। और आ, क्योंकि थोड़ा सा ये चाइना प्लस वन की भी आ, वजह है जिससे काफी देशों के अंदर इंडियन कंपनीज को, हमें भी काफी you know acceptance मिल रहा है और हर जगह इंफ्रास्ट्रक्चर में बूस्ट आ रहा है। जैसे यूरोपियन कंट्रीज में you know oil and gas का जो इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है, अमेरिका में पावर इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काफी जोर है, uh, सभी कंट्रीज में सोलर पावर के ऊपर और विंड पावर प्रोजेक्ट्स के ऊपर काफी जोर है। तो इन सभी uh, की वजह से जो एक्सपोर्ट पोटेंशियल है वो काफी स्ट्रांग रहेगा अगले आने वाले कुछ सालों में।
हम्म, तो वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस यानी कि मौजूदा वित्त वर्ष काफी प्रॉमिसिंग नजर आ रहा है और खास तौर से फॉरेन फ्रंट पर या एक्सपोर्ट फ्रंट पर गुप्ता सर को लगता है कुछ अच्छी डेवलपमेंट बनती हुई दिख सकती है। अच्छा सर, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल वायर केबल्स की बात करें, आठ परसेंट की ग्रोथ दर्ज हुई है। सर, आप बता सकते हैं हमारे दर्शकों को कि क्या वॉल्यूम और वैल्यू ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिली और क्या इसी को बरकरार रखेंगे नए वित्त वर्ष में?
देखिए, वॉल्यूम ग्रोथ मैंने अभी बताया आपको 15 से 17% का वॉल्यूम ग्रोथ आने की उम्मीद है और उसी उसी के रेशो में वैल्यू ग्रोथ भी आएगा और डिमांड अच्छी है। मैंने पहले अपनी शुरू की कमेंट्री में ही बोला, हमारी ऑर्डर बुक इस टाइम 3500 करोड़ से ऊपर है और जितने भी सेक्टर्स हैं, railways, metros, infrastructure, solar power या पावर डिस्ट्रीब्यूशन एंड ट्रांसमिशन, ये सभी सेक्टर्स काफी स्ट्रॉन्ग हैं और इनमें डिमांड पाइपलाइन अच्छी है। Similarly industry sector, specially refineries, steel, cement, इन सभी सेक्टर्स में कैपेक्स आ रहा है। तो आ, आ, हम उम्मीद कर सकते हैं कि अच्छा ग्रोथ रहेगा फाइनेंशियल ईयर 24 के अंदर।
Alright, valid point sir. Sir, अगर हम डीलर डिस्ट्रीब्यूशन के थ्रू सेल्स की बात करें तो if I am not wrong आपकी ओवरऑल सेल्स का बयालीस प्रतिशत के आसपास का कंट्रीब्यूशन uh, रहा है अगर आखिरी तिमाही की बात करें वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस की। क्या सर इस शेयर में हम वृद्धि होते हुए देखेंगे? डिस्ट्रीब्यूशन ग्रोथ यहाँ से कहानी कैसी दिखाई दे रही है?
इसलिए हमारा ऑब्जेक्टिव है कि अगले दो से तीन साल में हम इस शेयर को 50% तक ले जाएं। इस साल में हमें उम्मीद है कि हम इसको 45% तक ये बी टू सी सेल को ले जा पाएंगे और बाकी हमारा बी टू बी बिजनेस है which consist of direct business and also exports, जिसको हम बी टू बी कैटेगरी के अंदर गिनते हैं।
okay. अच्छा सर, अब थोड़ा सा रीजन वाइज रेवेन्यू जनरेशन की बात करते हैं। अगर उत्तर में देखा जाए, नॉर्थ रेवेन्यूज आपके देखा जाए तो पैंतीस परसेंट के आसपास का कंट्रीब्यूशन रहा है। बाकी रीजन्स में किस प्रकार का यहाँ पर ग्रोथ दिखी है? कौन सा रीजन फास्टर ग्रोथ दिखाता हुआ नजर आ रहा है?
देखिए, मेरे हिसाब से ग्रोथ हर रीजन में बराबर ही है। आ, हर कंपनी में आ, हमेशा ये होता है कि कुछ कोई रीजन उसके लिए स्ट्रांग होता है और जो कुछ रीजन्स रिलेटिवली कम होते हैं। तो हमारी कोशिश है कि जहां पर हम कम हैं उसको हम स्ट्रेंथन कर रहे हैं और वहां पर अपने डीलर नेटवर्क को और अपने मार्केटिंग नेटवर्क को भी स्ट्रेंथन कर रहे हैं। दूसरा, आपने अभी ये पूछा था रिगार्डिंग कैपेक्स। हम लोग कैपेसिटी एक्सपेंशन पे काफी काम कर रहे हैं। जितने भी हमारे एग्जिस्टिंग फैक्ट्रीज हैं उनमें हम you know D bottlenecking और you know brownfield expansion कर रहे हैं in terms of additional machinery, plant and machineries, so that अपनी हम कैपेसिटी को 15 से 20% एग्जिस्टिंग फैक्ट्रीज में ग्रो कर पाएं। और फ्रेश कैपेक्स में हम लोग एक हमने अहमदाबाद के पास हम एक प्रोजेक्ट, नया प्रोजेक्ट, ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट लगा रहे हैं जिसमें अगले तीन साल में रफली 1000 करोड़ के करीब का इन्वेस्टमेंट रहेगा और वो डोमेस्टिक एंड एक्सपोर्ट दोनों की तरफ डेडिकेटेड होगा और वो शायद दो साल के अंदर बन के तैयार
सर, आपने जिक्र किया कि अभी कुछ ज्योग्राफीज में डोमेस्टिक मार्केट में ही देखा जाए तो वहां पर आपने कहा कि कुछ एरियाज हैं जहां पर काम करना है। सर, आपने वो कौन-कौन से एरियाज हैं जो आइडेंटिफाई किए गए हैं, किस प्रकार की फिर वहां से ग्रोथ की उम्मीद है सर, रेवेन्यू ग्रोथ की?
कि मैं स्पेसिफिकली उन एरिया वाइज ग्रोथ की प्रोजेक्शन नहीं कर सकता हूं, बट ओवरऑल मैंने बताया कि हम पंद्रह से सत्रह परसेंट का ग्रोथ होगा और डेफिनेटली जो वीकर एरियाज हैं उनमें हम ग्रोथ को ग्रोथ परसेंटेज ज़्यादा रहेगा। जैसे हमारी कुछ मार्केट्स हैं, जैसे केरला है या आंध्र प्रदेश है, ये मार्केट्स थोड़ी स्लो थी रिटेल नेटवर्क के हिसाब से, तो उन उन मार्केट्स को हम स्ट्रेंथन करने की कोशिश कर रहे हैं।
वैलिड पॉइंट सर। अच्छा सर, हमने देखा है पिछले साल भर में जैसे ग्लोबल कमोडिटी प्राइसेस पिछले साल बहुत तेज़ी से भागे थे, उसके बाद हमने एक अच्छा खासा कूल ऑफ भी आता हुआ देखा है, जितने भी रॉ मटेरियल्स हैं, प्राइसेस हैं, और हमने देखा कि उसका असर आपके ग्रॉस मार्जिन्स पर भी पड़ा है, अपटिक वहां देखने को मिला है। तो सर, ये इसमें इम्प्रूवमेंट आगे भी जारी रहेगा, मार्जिन्स को लेकर सर कुछ आउटलुक आप रखेंगे सामने?
देखिए, मार्जिन आउटलुक मैंने पहले भी आ, कुछ इंटरव्यूज में कहा है कि साढ़े दस से ग्यारह परसेंट का हमारा मार्जिन, इबिटा मार्जिन आउटलुक पूरे साल का रहेगा। अब इसमें क्वार्टर वाइज थोड़ा बहुत वेरिएशन हो सकता है depending on the conditions, market conditions. और जहां तक कमोडिटी प्राइसेस के गिरने का सवाल है, इससे हमारे मार्जिन्स पे ना पहले कभी कोई असर बढ़ने पर असर पड़ता था, ना घटने पे कोई ज़्यादा हमें गेन होता है, क्योंकि जो भी ऑर्डर बुक होते हैं उसके हिसाब से रॉ मटेरियल इनपुट भी बुकड होते हैं। तो आ, बहुत ज़्यादा पूरे साल में अगर हम देखें तो वो इनपुट कॉस्ट को अपने आप को एवरेजिंग कर लेती है।
गुप्ता सर, ये बताइए कि अभी कंपनी का मौजूदा कैपेसिटी यूटिलाइजेशन लेवल क्या है सर, जिस पर आप ऑपरेट कर रहे हैं?
देखिए, जो केबल्स है, केबल सेगमेंट में हमारा अट्ठासी से नब्बे परसेंट का I mean capacity utilization है और हम by de bottleneck process, by de bottlenecking the existing plants, हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि पंद्रह परसेंट के करीब कैपेसिटी को इस साल के आखिर तक इसमें इम्प्रूव करें, इंक्रीज करें। और वायर्स में हमारा जो कैपेसिटी यूटिलाइजेशन है वो रफली पैंसठ परसेंट के करीब है और इसमें अच्छी खासी कैपेसिटी अवेलेबल है हाउस वायर्स के अंदर एंड फ्लेक्सिबल्स में।
ओके ओके सर, आपने अपनी कमेंट्री की शुरुआत में ही कहा था, इंटरव्यू की शुरुआत में, कि इंटरनेशनल मार्केट को लेकर आप को आप बहुत प्रॉमिसिंग मान रहे हैं, ज़बरदस्त डिमांड आ सकती है। सर, वहाँ से किस प्रकार का रेवेन्यू आपका रहा है और क्या कोई नए प्रोजेक्ट्स वहाँ पर जुड़े हैं या कोई नई ज्योग्राफीज है जो जो हम जुड़ती देख रहे हैं?
देखिए, नई ज्योग्राफीज जो हैं जो जुड़ रही हैं वो यूरोप है और अमेरिका, जो पहले हमारे पास केबल साइड में नहीं थी, वो दोनों जुड़ रही हैं। और अमेरिका की एक्सपोर्ट ऑलरेडी चालू हो गई है जनवरी से ही और इस साल काफ़ी प्रॉमिसिंग है पूरे साल में। और यूरोप जो है वो आ, अगले एक से दो महीने में एक्सपोर्ट चालू होगा और इनमें काफ़ी प्रॉमिसिंग है। मैंने बताया कि सोलर साइड, सोलर, विंड, ये जो सेक्टर्स हैं ये काफ़ी प्रॉमिसिंग है इन इन कंट्रीज में।
आ, सर, मौजूदा ऑर्डर बुक स्टेटस सर ये क्या है, जरा दर्शकों को बताइए।
पैंतीस सौ करोड़ के ऑर्डर्स हैं इस वक्त और रफली 600 से 700 करोड़ रुपए का ऑर्डर इंटेक इंटेक या इससे हर हर महीने होता है। इसके अलावा जो रिटेल के ऑर्डर्स होते हैं उनमें कोई ऑर्डर बुक नहीं होती है, वो स्टॉक में में, आ, में ऑर्डर आते हैं और इमीडिएटली क्लियर हो जाते हैं। आ, ये दिस द पोजीशन. और जैसा कि मैंने आपको कहा कि हम लोग काफ़ी कैपेसिटी के ऊपर वर्क कर रहे हैं ताकि हम कोई मार्केट्स लूज ना करें।
Okay and sir EPC segment sir उसकी किस प्रकार की स्टेटस है और उस सेगमेंट में कैसी ग्रोथ आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं?
देखिए, ईपीसी सेगमेंट में जो पहले हमारा जो स्टेटेड आई मीन स्टेटमेंट था कि हम उसमें उस बिजनेस को हम 500 करोड़ से या 600 करोड़ के करीब ही मेंटेन करेंगे और इस इस हमारा जो कोर बिजनेस है जो जिसमें केबल की सप्लाई और केबल का एक्सपोर्ट आता है उस पे हमारा फोकस ज़्यादा है। तो ईपीसी सेगमेंट हम कुछ हमारे दो तीन प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, बट उससे हम एक्सपेक्ट करते हैं कि रफली 500 से 550 करोड़ का सेल्स इस साल में आएगा।
Gupta sir, thank you so much sir आज हमारे साथ जुड़ने के लिए, कंपनी के कारोबार के बारे में बताने के लिए और किस तरह की एक्सपेक्टेशन है ग्रोथ के फ्रंट पे, रेवेन्यूज के फ्रंट पे, वो सारी डिटेल्स दर्शकों के सामने रखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।